वृत्त के व्यास द्वारा वृत्त की परिधि के किसी बिंदु पर अंतरित कोण या फिर रखा गया कोण या फिर सबटेंड एंगल क्या होता है, तो 90 डिग्री का होता है। नमस्कार दोस्तों, डियर Mathematician आपका स्वागत है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो class 10th के मैथ के exercise 4.4 के उदाहरण 17 है और चैप्टर का नाम है द्विघात समीकरण। तो यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया गया है कि 13 मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार पार्क की परिसीमा के एक बिंदु पर एक खंभा इस प्रकार गाड़ना है कि इस पार्क के एक व्यास के दोनों अंत बिंदु पर बने फाटकों A और B से खंभे की दूरी का अंतर 7 मीटर हो। यहाँ देखिए क्वेश्चन बोला जा रहा है कि ये जो है एक वृत्ताकार पार्क है और ये ए बी जो है इस वृत्ताकार पार्क का जो है व्यास है और ए बी बराबर जो है हमें 13 मीटर क्वेश्चन में दिया गया है। इसी के साथ जो है यहाँ देखिए इस व्यास के दोनों अंत बिंदु पर जो है फाटक लगा हुआ है, मतलब यहाँ भी एक फाटक है और यहाँ भी एक फाटक है। अब देखिए क्वेश्चन में आगे बोला गया है कि वृत्त के परिधि के जिस बिंदु पर खंभा गाड़ा गया है वो बिंदु कौन सा है, तो ये P है। आपके बुक के फिगर के अनुसार जो है बिंदु क्या है, तो P है। अब देखिए जहां पर खंभा गाड़ा गया है वहां से इस फाटक A की दूरी और इस खंभे से जो है फाटक B की दूरी का जो अंतर है वो कितना है, तो यहाँ देखिए 7 मीटर है। अब आगे देखिए क्या ऐसा करना संभव है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस P बिंदु पर जो है खंभा गाड़ना संभव है। अब देखिए कोई भी काम करना जो है संभव तब होता है जब उसके बीच में जो है कोई रुकावट नहीं आती है। उसी तरह से जो है जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो उसमें जो द्विघात समीकरण आएगा, तो अगर उसके मूल का अस्तित्व आएगा तब जो है यहाँ पर खंभा गाड़ना संभव होगा, अगर उस द्विघात समीकरण के मूल का अस्तित्व नहीं आएगा तब जो है वहाँ पर खंभा गाड़ना संभव नहीं होगा। अब आगे देखिए यदि है, मतलब अगर खंभा गाड़ना यहाँ पर संभव है तो दोनों फाटकों से कितनी दूरी पर खंभा गाड़ना है, मतलब बोला जा रहा है कि ए पी और पी बी का लेंथ क्या होगा, मतलब ए पी की दूरी क्या होगा और पी बी की दूरी क्या होगा, इस खंभा से जो है इस फाटक की दूरी कितना होगा और इसी खंभा से जो है इस फाटक की दूरी कितना होगा। तो चलिए ज्ञात करते हैं। यहाँ पर जो है लिख लेते हैं हल। यहाँ पर जो है मान लेते हैं कि माना कि माना कि खंभा कहाँ स्थित है, तो P पर स्थित है। माना कि खंभा P पर स्थित है, स्थित है। और इसके बाद जो है मान लेते हैं कि माना कि फाटक A से खंभे की दूरी, खंभे की दूरी बराबर तो ए पी। यहाँ देखिए फाटक जो है कहाँ स्थित है, तो ए बिंदु पर है, और खंभा जो है कहाँ स्थित है, तो पी बिंदु पर है। तो फाटक ए से पी की दूरी क्या होगा, तो ए पी होगा, और इसको जो है हम एक्स मीटर मान लेते हैं। इसी तरह से जो है यहाँ देखिए तथा फाटक बी से खंभे की दूरी, खंभे की दूरी बराबर क्या होगा, तो यहाँ देखिए फाटक बी से खंभे की दूरी क्या होगा, तो बीपी होगा। तो बीपी बराबर क्या होगा, तो यहाँ देखिए एपी और पीबी में जो है कितना का अंतर है, तो सात मीटर का अंतर है। यहाँ देखिए एपी माइनस बीपी बराबर कितना है, तो सात मीटर है। तो यहाँ पर जो है अगर हम बीपी का मान निकालते हैं तो यहाँ देखिए बीपी बराबर क्या होगा, तो ये जो है इधर जाएगा तो प्लस में, और ये जो है इधर आएगा तो मतलब एपी माइनस सात, ये जो है मीटर में होगा, एपी माइनस सात मीटर जो है क्या होगा, तो बीपी के लंबाई होगा। अब देखिए एपी जो है क्या माना है, तो एक्स माना है, तो क्या होगा एक्स माइनस सात मीटर। तो यहाँ पर जो लिख लेते हैं इसको एक्स माइनस सात मीटर किसका लंबाई, तो बीपी का लंबाई। अब चलिए इसके बाद जो है प्रश्न आंसर चलते हैं। प्रश्न आंसर देखिए ये ए बी क्या है, तो व्यास है, ए बी व्यास है, और इस व्यास से जो है वृत्त के परिधि के किसी बिंदु पर अंतरित कोण या फिर रखा गया कोण या फिर सबटेंड एंगल क्या होता है, तो 90 डिग्री का होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि त्रिभुज ए बी पी क्या है, तो एक समकोण त्रिभुज है, या फिर कह सकते हैं कि त्रिभुज ए पी बी क्या है, तो एक समकोण त्रिभुज है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं प्रश्नानुसार त्रिभुज ए पी बी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है, जहां कोण P बराबर कितना है, तो 90 डिग्री का है। यहाँ देखिए ये कोण P बराबर कितना है, तो 90 डिग्री का है। साथ ही साथ ही ए बी बराबर कितना है, तो 13 मीटर है। इसीलिए ए बी स्क्वायर बराबर क्या होगा, तो A P square plus B P square, किससे, तो पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। यहाँ देखिए ये त्रिभुज ए पी बी, त्रिभुज ए पी बी क्या है, तो एक समकोण त्रिभुज है, जहां कोण पी बराबर कितना है, 90 डिग्री है, और साथ ही जो है ए बी बराबर हमें क्वेश्चन में जो है कितना दिया गया है, तो 13 मीटर दिया गया है। अब चूंकि ये जो है एक समकोण त्रिभुज है, इसीलिए जो है हम पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं, और पाइथागोरस प्रमेय से जो है क्या होगा, ए बी स्क्वायर बराबर A P square plus B P square, A B square बराबर A P square plus B P square. अब देखिए ए बी का मान कितना दिया गया है, तो 13 मीटर, तो यहाँ पर लिख लेते हैं 13 मीटर का होल स्क्वायर बराबर ए पी का मान जो है कितना मान है, तो एक्स, तो यहाँ पर जो है लिख लेंगे कि एक्स स्क्वायर प्लस और बी पी बराबर क्या है, तो एक्स माइनस सेवन मीटर है, तो यहाँ पर लिख सकते हैं एक्स माइनस सात का होल स्क्वायर। अब इसके बाद जो इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ देखिए तेरह का स्क्वायर कितना होता है, तो एक सौ उनहत्तर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ देखिए ये जो है ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, तो इसे ले सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स और प्लस सात सत्ते उनचास। अब चलिए इसके बाद जो है इसको इधर लेके जाते हैं, तो क्या होगा यहाँ पर जीरो बराबर x square plus x square two x square minus चौदह एक्स प्लस उनचास माइनस एक सौ उनहत्तर। यहाँ देखिए इसको जो है सीधा कर लेते हैं तो क्या होगा टू एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स प्लस उनचास है और यहाँ पर जो है माइनस एक सौ उनहत्तर है। जब इसको सोल्व करेंगे तो क्या होगा, तो माइनस एक सौ बीस होगा बराबर जीरो। अब इसके बाद जो है यहाँ देखिए टू जो है कॉमन ले लेते हैं तो क्या होगा एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस साठ बराबर जीरो। यहाँ देखिए क्या होगा एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस साठ बराबर जीरो बटा टू जीरो। अब देखिए ये समीकरण जो है किसके जैसा है, तो द्विघात समीकरण के व्यापक रूप x square plus B x plus C बराबर जीरो के जैसा है। तो इसको जो लिख लेते हैं, चूंकि यह समीकरण समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो के प्रकार का है, प्रकार का है, इसीलिए इसीलिए यहाँ देखिए ए बराबर क्या होगा तो एक, बी बराबर क्या होगा तो माइनस सात, और सी का मान कितना है तो माइनस साठ है। अब देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि क्या ऐसा करना संभव है, तो इसका आंसर जो है यहीं पे मिल जाएगा। कैसे, तो इस द्विघात समीकरण के मूलों का आश्रित निकाल के, और मूलों का आश्रित कैसे निकाला जाता है तो यहाँ देखिए अतः B square minus four A C बराबर इसका मान निकाल के जो है ये पता लगाया जा सकता है कि इस समीकरण के मूलों का आश्रित है कि नहीं। यहाँ देखिए बी का मान कितना है तो माइनस सात, तो माइनस सात का square minus four into A का मान कितना है तो एक गुने सी का मान कितना है तो माइनस साठ। यहाँ देखिए सात सात उनचास माइनस माइनस प्लस और साठ चौका कितना होता है तो दो सौ चालीस बराबर कितना होगा तो दो सौ नवासी। अब देखिए दो सौ नवासी जो है जीरो से बड़ा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस द्विघात समीकरण के मूलों का आश्रित है, और मूलों का आश्रित है तो इसका आंसर क्या होगा तो हाँ होगा। तो इसको जो है इस प्रकार लिख सकते हैं कि हाँ बिंदु P, बिंदु P पर खंभा गाड़ना गाड़ना संभव है जो वृत्ताकार पार्क के परिसीमा पर स्थित है, स्थित है। अब चलिए इसके बाद जो है इस द्विघात समीकरण का मूल निकालते हैं। तो देखिए अब द्विघात सूत्र से, द्विघात सूत्र से क्या होगा, x बराबर minus B plus minus under root B square minus four A C बट्टा टू ए। यहाँ देखिए x बराबर क्या होगा, b का मान कितना है तो माइनस सात, तो यहाँ पर लिख सकते हैं माइनस इंटू माइनस सात plus minus B square minus four का मान कितना निकाले हैं, तो यहाँ देखिए दो सौ नवासी, तो क्या होगा अंडर रूट दो सौ नवासी बट्टा टू ए, मतलब दो गुने ए का मान कितना है तो एक है। अब देखिए एक्स बराबर क्या होगा, तो माइनस माइनस प्लस सात प्लस माइनस और दो सौ नवासी का वर्गमूल कितना होता है तो सत्रह बट्टा दो। अब चलिए इसको जो है यहाँ बनाते हैं। यहाँ देखिए एक्स बराबर क्या होगा तो सात प्लस सत्रह, एक बार प्लस लेते हैं बट्टा टू, या एक्स बराबर सात माइनस सत्रह बट्टा दो। यहाँ देखिए एक्स बराबर होगा सत्रह प्लस सात चौबीस, तो चौबीस बट्टा दो, या एक्स बराबर सात माइनस सत्रह कितना होगा माइनस दस, तो माइनस दस बट्टा दो। यहाँ देखिए एक्स का मान क्या आएगा तो बारह, दो से बारह, या एक्स बराबर क्या आएगा तो माइनस पाँच। अब देखिए कोई भी लेंथ चाहे व्यास हो चाहे लंबाई हो चाहे चौड़ाई हो, वो क्या होता है तो ऋणात्मक नहीं होता है। तो इसको जो है क्या करेंगे अमान्य कर देंगे, मतलब अमान्य लिख लेंगे यहाँ पर। अब देखिए x जो है किसको माना है तो फाटक ए से खंभे की दूरी, तो यहाँ पर लिख लेते हैं अतः फाटक ए से खंभे की दूरी, खंभे की दूरी बराबर कितना होगा तो ए पी बराबर बारह मीटर, बारह मीटर तथा फाटक बी से खंभे की दूरी, खंभे की दूरी बराबर क्या माने हैं तो बीपी, और बीपी बराबर क्या है तो x minus सात, तो x जो है कितना आया है तो बारह, तो बारह माइनस सात मीटर। यहाँ देखिए बारह में से सात क्या कितना बचेगा तो पाँच, तो पाँच मीटर। तो ये जो है अपना आंसर आ गया। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको जो है इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बहुत ही अच्छा समझ में आया होगा। तो अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।